Type E chopper. Type E chopper में हम फोर चॉपर्स का यूज़ करते हैं और फोर डायोड्स का यूज़ करते हैं। इसे Four Quadrant Chopper भी बोला जाता है। फोर टाइप से इसे वर्क करवाया जाता है और हर एक टाइप एक क्वाड्रेंट को शो करता है। इसके बारे में डिस्कस करने से पहले हम इसका सर्किट डायग्राम देखते हैं कि ये किस तरह से कनेक्टेड होता है। इसमें हम फोर चॉपर्स का यूज़ करते हैं, C H one, H two, C H three and C H four. ये फोर चॉपर्स हैं और फोर डायोड्स का यूज़ करते हैं। ये फोर डायोड्स हैं जो D one, D two, D three और डी फोर शो किया गया है। इनपुट से हम सप्लाई करते हैं, जो सोर्स वोल्टेज सप्लाई करते हैं वो यहाँ से सप्लाई करते हैं और जो इसका लोड है वो इनके बीच में कनेक्टेड होता है। इन एक इंडक्टर और एक बैटरी के साथ ये इसका लोड कनेक्टेड होता है, इसके अक्रॉस आउटपुट वोल्टेज आती है। अब हम इसकी वर्किंग देखते हैं जो हम फोर वेज में करेंगे और फोर क्वाड्रेंट्स में ये डिफरेंट डिफरेंट वेज में वर्क करता है। सबसे पहले जब हम हमारा सी एच वन और सी एच फोर ये हम फर्स्ट क्वाड्रेंट के लिए कर रहे हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट के लिए जब हमारा सी एच वन और सी एच फोर ऑन कंडीशन में होता है, ये भी कह सकते हैं कि जो हमारा सी एच वन है वो इस टाइम ऑपरेटेड कंडीशन में होता है। इस टाइम पे सी एच वन और सी एच फोर ऑन हो जाते हैं और वोल्टेज से जब सोर्स वोल्टेज से सप्लाई करते हैं तो हमारे पास सोर्स करंट फ्लो होता है। यहाँ से सोर्स वोल्टेज सप्लाई की तो यहाँ से हमारा सोर्स करंट फ्लो होगा। इस टाइम पे सी एच वन और C H four on condition में है तो हमारा जो करंट फ्लो होगा, सोर्स करंट यहाँ से फ्लो होके सी एच वन से पास करके हमारे इंडक्टर और बैटरी से फ्लो करके सी एच फोर की तरफ जाएगा, क्योंकि दोनों ऑन हैं। और जो आउटपुट वोल्टेज होगी इस टाइम पे, यहाँ पे जो आउटपुट वोल्टेज आएगी और जो आउटपुट करंट फ्लो होगा, यहाँ जो आउटपुट करंट फ्लो होगा वो यहाँ से इस डायरेक्शन में हो रहा है। ये हमारा आउटपुट करंट है जो लोड की तरफ फ्लो हो रहा है और यहाँ पे जो वोल्टेज है वो है आउटपुट वोल्टेज जो इसके क्रॉस आएगी और यहाँ से ये सारा आउटपुट करंट हमारा सी एच फोर में से पास होगा। इस टाइम पे जो आउटपुट वोल्टेज होगी वो सोर्स वोल्टेज के इक्वल होगी। जितने सोर्स वोल्टेज हम प्रोवाइड करेंगे उतनी ही हमारी आउटपुट वोल्टेज आएगी। और, और इसी में ही अगर हम Chopper वन को ऑफ कर देंगे और Chopper फोर इस टाइम भी ऑन कंडीशन में है, तो इस कंडीशन में करंट कैसे फ्लो होगा? इस टाइम पे ये करंट जो यहाँ से जा रहा है, जो Chopper फोर में से फ्लो हो रहा है, ये करंट Chopper फोर में से पास होके डायोड टू में जाएगा और इस तरह से फ्लो करेगा। इस तरह से ये इस टाइम पे जो आउटपुट करंट और आउटपुट वोल्टेज, देखिए आउटपुट करंट भी इस टाइम इस साइड में है और वोल्टेज है वो पॉजिटिव है, तो हमारा जो हैच्ड एरिया होता है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में इसका हैच्ड एरिया है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में वर्क करता है। इसके ऑपरेशन एक बार और देखते हैं। जो Chopper वन ऑपरेटिंग कंडीशन में था, Chopper वन और Chopper टू दोनों ऑन कंडीशन में आए, यही हमने किया था। और जब ये ऑन कंडीशन में तो हमारा करंट इस तरह से फ्लो हो रहा था। अगर हम Chopper वन को ऑफ कर देते हैं तो हमारा Chopper वन इस टाइम में ऑन कंडीशन में है, तो करंट कैसे फ्लो होगा? वो Chopper फोर से फ्लो होके डी टू पे जाएगा। उस टाइम पे Chopper फोर और डी टू कंडक्ट करेंगे और आउटपुट करंट और आउटपुट वोल्टेज जो होती है वो पॉजिटिव होती है, इसलिए ये फर्स्ट क्वाड्रेंट पे बनता है। और ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो वर्क करता है ये स्टेप डाउन Chopper की तरह वर्क करता है, ऑपरेट करता है। अब हम नेक्स्ट कंडीशन की बात करते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड क्वाड्रेंट की, जिसमें जो हमारा करंट है वो इंडक्टर से फ्लो करता हुआ Chopper टू पे जाएगा। इस टाइम पे हमारा Chopper टू ऑन कंडीशन में है और Chopper वन, थ्री और फोर ऑफ कंडीशन में है। इन जो हमारा करंट फ्लो होगा वो इंडक्टर से एल से फ्लो होता हुआ Chopper टू पे जाएगा। ये देखिए इस टाइम पे जो करंट की डायरेक्शन है वो ऑपोजिट हो जाएगी, वो इस तरह से फ्लो नहीं होगा लेकिन इस तरह ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करेगा। इंडक्टर से Chopper टू पे फ्लो करेगा और उसके बाद ये करंट Chopper टू से क्रॉस करके डायोड फोर पे जाएगा। ये करंट इस तरह से फ्लो करेगा, डायोड फोर से ये ई बैटरी पे और फिर इंडक्टर पे। इंडक्टर तब तक एनर्जी को स्टोर करेगा जब तक कि जो Chopper टू है ये ऑन कंडीशन में है। अगर जो हमारा Chopper टू है ये ऑफ कंडीशन में आ जाए, तो अगर ये ऑफ कंडीशन में होगा तो क्या होगा कि जो हमारा करंट है जो कि डायोड फोर से पास हो रहा था, अब वो डायोड फोर से क्रॉस करके इन डायोड यानी बैटरी और इंडक्टर से पास होकर डायोड वन पे जाएगा और सोर्स की तरफ फ्लो करेगा। और इस टाइम पे जब C H two off condition में है और जो इंडक्टर है वो उस एनर्जी का यूज़ करेगा जो उसने स्टोर की थी जब chopper C H two on condition में था, उस एनर्जी को स्टोर करके उस यूज़ करके वो डायोड फोर बैटरी एल और डी वन में से करंट को फ्लो करवाएगा और सोर्स की तरफ मूव करेगा।
इस टाइम पे जो सोर्स वोल्टेज होती है वो लेस होती है, जो हमारी आउटपुट वोल्टेज आती है वो हो सकती है E plus L D I upon D T, जो कि ज़्यादा होती है सोर्स वोल्टेज से। तो ये जो Chopper होता है ये स्टेप अप Chopper की तरह वर्क करता है और इसका जो हैश्ड एरिया है वो सेकंड क्वाड्रेंट का होगा, क्योंकि इसमें क्या है, आउट जो वोल्टेज है वो तो पॉजिटिव में है, लेकिन करंट क्या हो रहा था, ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा था, इसलिए जो जब हमारा C H two on condition में था, यानी कि सबसे पहले C H two operated condition में था जैसे हमने पहले बात की थी, फिर सी एच टू से पास होकर करंट हमारा डी फोर में जा रहा था, और जब C H two on condition में था तो इंडक्टर क्या कर रहा था, एनर्जी को स्टोर कर रहा था। और अगर हमारा C H two off condition में आ गया तो जो सारा करंट है वो डायोड से पास होके बैटरी और इंडक्टर से पास होके डायोड वन में जाएगा, यानी डी वन और डी फोर इस टाइम पे कंडक्ट करेंगे जब C H two off condition में रहेगा। और इसका हैच्ड एरिया होता है सेकंड क्वाड्रेंट, क्योंकि जो करंट है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करता है लेकिन वोल्टेज पॉजिटिव रहती है। अब हम बात करते हैं हमारे थर्ड क्वाड्रेंट की। थर्ड क्वाड्रेंट जिसमें Chopper थ्री और Chopper टू ऑन कंडीशन में है। देखो इसमें एक चेंज और है, बैटरी की पोलैरिटी। जब हम फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो बैटरी की पोलैरिटी पॉजिटिव इस साइड होता है, नेगेटिव इस साइड होता है। लेकिन जब हम थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो बैटरी की पोलैरिटी चेंज कर देते हैं। ऐसा इसलिए ताकि हमारे हैच्ड एरिया थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में रहे। तो ये बैटरी अब इस साइड पॉजिटिव हो गया है और इस साइड नेगेटिव हो गया है, ऑपोजिट कर दी है बैटरी को। और सी एच थ्री और सी एच टू इस टाइम ऑन कंडीशन में है। तो जो हमारा करंट फ्लो करेगा वो सोर्स से फ्लो करके सी एच थ्री से पास होके बैटरी और इंडक्टर से पास होके Chopper टू की तरफ फ्लो करेगा। इस टाइम पे अगर Chopper थ्री ऑन कंडीशन में रहे और Chopper टू को हम ऑफ कर दें तो करंट किस तरह से फ्लो करेगा। देखो करंट अभी भी ऑपोजिट है, इस तरह से फ्लो नहीं कर रहा बल्कि ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। करंट अभी भी ऑपोजिट है और वोल्टेज भी नेगेटिव है इस टाइम पे। और इस टाइम पे क्या होगा, ये जो सारा करंट है जो इस टाइम सी एच थ्री जब वर्क नहीं कर रहा है तो यहाँ से करंट फ्लो नहीं होगा। तो यही जो करंट फ्लो होगा ये सी एच थ्री से पास हो, सी एच टू से पास होके डायोड फोर पे, यानी इस टाइम पे सी एच टू और डी फोर एक साथ कंडक्ट करेंगे और ये करंट बैटरी से और इंडक्टर पे अगेन पास होगा। इस टाइम पे जो हमारी वोल्टेज है और करंट है वो दोनों नेगेटिव है। करंट भी हमारा ऑपोजिट फ्लो कर रहा है और वोल्टेज भी हमारी नेगेटिव है।
इसलिए कौन सा क्वाड्रेंट है जिसमें करंट भी नेगेटिव है और आउटपुट वोल्टेज भी नेगेटिव है? ये है हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, यानी कि ये हमारा इसका जो हैश्ड एरिया होगा वह थर्ड क्वाड्रेंट का होगा, जिसमें कैसे ऑपरेट किया था? सबसे पहले सी एच थ्री जो कि ऑपरेटेड कंडीशन में था, सी एच थ्री और सी एच टू फिर ऑन कंडीशन में आए और करंट सोर्स से पास हुआ और आउटपुट करंट के ऑपोजिट डायरेक्शन में आउटपुट करंट फ्लो हो रहा था आउटपुट वोल्टेज पे और सी एच टू से पास हो रहा था। अगर सी एच टू को ऑफ कर दिया तो क्या होगा, ये सारा करंट जो कि ई, एल और सी एच टू से पास हो रहा था अब डायोड फोर में से क्रॉस होगा और इस तरह से ये फ्लो करेगा। इस तरह से आउटपुट करंट और आउटपुट वोल्टेज दोनों नेगेटिव होती हैं और ये थर्ड क्वाड्रेंट में वर्क करता है। अब हम बात करते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट की। वन मोर थिंग कि जो हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में जब Chopper वर्क करता है ये हमारा स्टेप डाउन Chopper की तरह ऑपरेट करता है। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट जिसमें हमारा chopper C H four on condition में है और बाकी सब ऑफ कंडीशन में है। तो इस टाइम पे जो करंट फ्लो होगा वो हमारा सी एच फोर से डायोड टू से और इन आउटपुट देखो अब करंट यहाँ से फ्लो हो रहा है C H four D two और देखो ये करंट फिर यहाँ से इंडक्टर और बैटरी उसी डायरेक्शन में पॉजिटिव डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। अगर करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में जाता है तो नेगेटिव होता है। ये देखो आउटपुट करंट इस डायरेक्शन में जाना चाहिए तभी वो पॉजिटिव होगा। तो इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो इस टाइम पे क्या होगा कि जब तक C H four on condition में रहेगा तो इंडक्टर हमारा एनर्जी को स्टोर करता रहेगा सी एच फोर से डायोड टू और इंडक्टर। अगर सी एच फोर ऑफ हो जाए, ये, ये जो Chopper है ये ऑफ कंडीशन में आ जाए तो करंट जो डायोड से फ्लो हो रहा था वो अब डायोड से फ्लो होके इंडक्टर और बैटरी से फ्लो होके डी डायोड थ्री को कंडक्ट करेगा और सोर्स की तरफ फ्लो करेगा। इस टाइम पे क्या होगा, वोल्टेज नेगेटिव होगी और जो करंट है वो पॉजिटिव में फ्लो करेगा, लेकिन करंट देखो इसी डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है और जो वोल्टेज है वो जो कि सोर्स की तरफ फ्लो कर रही है और ये वोल्टेज होगी नेगेटिव। तो इस तरह से ये फोर्थ क्वाड्रेंट में वर्क करता है। और इस टाइम पे सी एच फोर जो कि ऑपरेटेड कंडीशन में था पहले और सी एच फोर और डी टू एक साथ कंडक्ट कर रहे थे, इस तरह से करंट फ्लो हो रहा था। और उस टाइम पे जब C H four on condition में था इंडक्टर एनर्जी को स्टोर कर रहा था और जब C H four off condition में आ गया तो डी टू से करंट इंडक्टर और बैटरी से फ्लो करता हुआ डी थ्री की तरफ जाता है और सोर्स की तरफ मूव करने लग जाता है, जिससे आउटपुट वोल्टेज क्या हो जाती है, नेगेटिव हो जाती है और आउटपुट करंट क्या होता है, पॉजिटिव, यानी आउटपुट वोल्टेज नेगेटिव और आउटपुट करंट पॉजिटिव, जो कि फोर्थ क्वाड्रेंट में वर्क करता है।
इस तरह से हमारे Chopper फोर कंडीशंस में वर्क करते हैं, फोर क्वाड्रेंट में अलग अलग तरीके से। लेकिन एक कंडीशन हमेशा याद रखना कि जब भी फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट की बात करेंगे तो बैटरी की पोलैरिटी इससे ऑपोजिट हो जाएगी, और जब थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करेंगे तो बैटरी की पोलैरिटी ये रहेगी। इस पॉजिटिव जो नेगेटिव है वो इंडक्टर की साइड रहेगी, पॉजिटिव इस साइड रहेगी, लेकिन फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में बैटरी की पोलैरिटी चेंज हो जाएगी। इस तरह से टाइप E Chopper वर्क करता है।